अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब का लाल बटन दबाएं और बराबर में जो पेल आइकन है उसे आल लोटिफिकेशन पर क्लिक करें ऐसा करने से आपको मेरी रसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी वो भी फ्री में और रसिपी अच्छ लगे तो लाइक जटपट बन जाती है घर के हाजर मसालों से और बाहर से ऐसी क्रिस्पी और अंदर से ऐसी टीस्टी बनती है ना बढ़िया सी मजा आजाएगा आपको आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ सौफ करें यसे हरी चटनी का लिए मेरे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप तुल बाहर से बढ़िया सी क्रिस्पी गड़ी और अंदर से मजदाड सी डिलिशिस टेस्टी लग री तो चलिए शुडुक करते हैं आज की बढ़िया सी रसिपी कडहाएं के अंदर थोड़ा सा तील दालिएगा थोड़ा सा ही डालिए इसके अंदर दो मेसाइश चुंद जब जुन्दा प्यास दाल दीजिए जब तेल गरम हो जाता है तो और जब जुन्दा प्यास दाल देजिए तो उसे फास्ट आज पर फ्राय करें आपने तब तक तक फ्राय करना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती जी हां थोड़ा समय लगेगा तो इसमें दाल दीजिए एक टीबल स्पून अद्रक लसन का पीस्ट और उसे भी फास्ट आज पर फ्राय करें आपने तब तक फ्राय करना है जब तक कच्छे पन के खुश्बूना चली जाए जब यह जो अद्रक लसन भून जाए तो यहां दाल दीजिए 500 ग्राम कीमा चिक चुटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर दाल दीजिए देड या फिर दो चुटा चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्श पाउडर दाल दीजिए मैं देड दाल रहे हूं और दो चुटी चाय के चम्मच धनिया पाउडर दाल दीजिए 3-4 चुटा चाय का चम्मच भुना जब एक से दो मिनिट हो जाती है, फ्राइड कर लें आप इसे मसालों में, उसके बाद पानी डाल दीजिए, तकरीबन मैं यहां डाल रही हूँ, आधा कब, आप कम भी डाल सकते हो, वानफोद कब भी डाल सकते हो, पानी डाल दीजिए और एक उबाल आजाने दीजिए, आप पक चुका है तो पॉरी तरीके से ड्राय हो चुका है, मतलब पर्फेक्ली हो चुका है, मैं यहां चूला बंत कर देती हू अच्छा अगर आपका आभी भी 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 बिजबिजा लगे और आप और पाने दिलगी हो, तो कोई बात नहीं, आप चाहें तो इस सम्में अगर तो छूले को फास्ट आज कर दीजिए और पानी सुखा दीजिए और इस तरीके से ड्राइ कर लिजिए जब ड्राइ हो जा तो चूला बंद कर दीजिए गा जब तक चिक्किन ठंडा हो रहा है हम यहां आटा गून लेते हैं एक बड़े से बरतन के अंदर दो कप मैदे का आटा दालिए नमक दाल दीजिए थोड़ा सा स्वादा नूसार यहां मैं दाल रहे हूं 3-4 टेबल स्पून असली घी के आप चाहे तो तेल भी दाल सकते हैं मि अदम भी सॉफ्ट नेजिए एक दम भी हाड नेजिए सॉफ्ट आटा अच्छे से लगा लें इसको जब 5-7 मिनिट अच्छा गून ले तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा दीजिए औल ओवर आटे के ऊपर और ढाक कर किच्छन टोवल की मदद से इसे साइड पर कर दीजिए 15-20 मिनिट के लिए चिकन अच्छा ठंडा हो चुका है तो यहां पर मैं आधे निम्बू का रस डाल देती हूं डालकर मिक्स कर लीजिए खुब सारी बारे कटिव भी कोथ मिर डाल दीजिए और मैंने दो चुंदा प्यास मीलियम साइज की है उसे चुंदा करक है उसे भी जारा डाल दीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे भी प्रिपेर करके साइट पर रख दीजिए तीन अंडों को एक प्याली में फोर कर दालें इसमें हरी मिर्चियां डाल दें मैं तीन बारी कटिव भी डाल रहे हूं आप कोथ मिर भी दाल दें उसके अंदर नम्मक थोड़ा सा और काली मिर्चो का पाउडर दाल कर बहुत अच्छे से फेट कर साइट पर रख दें इसे भी अच्छा मैं इसमें हरी मिर्चियां डाल रहे हूं आप चाहे तो यह जो चिक्किन का मिक्षर बना के रखा उसमें भी डाल सकते आप चाहे तो अंड एक और ले सकते हैं चली 15-20 मिनट हो चुके मैं फिर से एक बार गून लेती हूं आप देख सकते हैं कितना अच्छा सॉफ्ट आटा हुआ है अब मैं इसके पेड़े बना लेती हूं तकरीबन 11 पेड़े बनेंगे मीडियम साइज के बनाएं बहुत जादा छोटी भी नहीं जो बना कर साइप पर रखा है भूर भूरा सा सूखा हुआ उसके 2-3 टेबल स्पून डाल दीजिए बीच में डालिएगा हलका सा बीच में या फैला दीजिए हातों की मदद से आप जब डाल दें तो अब यह जो अंडे की मिक्सियर को हमने साइट पर रखा है उसे फिर से लीजिए अच्छे से फेट लीजिए और अब डाल दीजिए 3-4 टेबल स्पून हमारा जो चिकेन का कीमा है उसके उपर डाल दीजिए इस तरीके से और अब यह जो रोटी है एक साइट से पल्टिये उपर डाल दीजिए चिकेन के दूसरी साइट से भी कीजिए तीसरी साइट से भी उसके उपर डालिए और चौथी सैट से भी उपर दाल कर जड़ा प्रेस कर दीजिए तो अच्छी चप्टी हो जाएगी इसमें मैंने कोई लई नहीं लगाई आपचा है तो आटे की लई लगा सकते हैं अब चूला चालू कर दीजिए फ्राइपन का थोड़ा तेल दाल दीजिए तेल अच्छा गरम हो जाए तो चूले को कर दीजिए मीडियम आज अब बिसमिल्लाए रह्मानी रहिम बोलकर यह जो एक पैकेट है इसका यह दाल दीजिए और इसे पकने दें तकरीबन एक से दो मिनिट तक slow आज पर इसे पकाएं, जब एक से दो मिनिट हो जाएं, तो पलट दें इसको ये देखिए मैंने पलट दिया कितना अच्छा खुबसूरत कलर आए और साइस से इस तरीके से करें so that sides भी पकें अच्छे से अब चूले को कर दीजें, मीडियम आज और मीडियम आज पर भी बकाएं इसी तरीके से slow, medium, slow, medium करते जाएं, उलट पलट करते जाएं और sides भी अच्छे, अच्छे से उसे पकाते जाएं so that हमारा अंदर का जो कीमा तो पका हुआ है, लेकिन जो अंदा दाला है, वो पक जाए और ये जो उपर की जो हमारी जो रोटी है, वो भी बहुत अच्छे से अंदर की वाली भी पक जाए तो इसके लिए उलट पलट करते जाएं, जब 3-4 मिनिट हो जा और golden brown crispy हो जा तो इसे निकाल कर side पर रख दीजिए टीशू पेपर के उपर इसी तरीकी से सारे fry कर लें, अच्छा आपने देखा कि मैं इसे कोई भी तरीकी से चिटका नहीं रही हूँ, आप चाहें अगर आप नए हों, तो थोड़ा सा आटे का लई बना लें, कुछ नहीं है, थोड़ा सा आटा लीजिए गिम का, और थोड जैसे तेल में ही fry कीजिए, जैसा मैंने दाला है, डीप fry मत कीजिए, बहुत oily oily लगेंगे और छूटेंगे भी फिर क्योंकि हमने लाई नहीं लगाई है, तो आप चाहें, तो अंडा कम दालकर मेरी तरह चिकन का जादा मिक्स्चर दाल सकते हैं, या आपको जादा बनाने ह जैसे मैं कम अंडा दाल रही हूं, तो इसके लिए मैंने तीन अंडे लिए जैसे मैंने आपको दिखाया, अगर वो कम पड़ जाता है, तो फिर से आप तीन अंडों का बना लीजिए, या एक साथ आप चार या पांच अंडे को ही एक बावल में दालकर सारा मिक्स्चर बन तो आपके ऊपर है, छोटे भी बना सकते हो, तो जादा बनेंगे, चलिए ये बन गए, बोरी मुल्ला स्टाइल, बैदा रोटी, और इसे कर्मा गरम हरी चटनी के साथ सर्फ करें और इंजॉय करें, तो ये थी आज की रेसिपी, अगर आप मेरी ये वाली रेसिपी बनाए आप मेरी बना हो, तो बनाह ऑग जब सु टंगे वे अपरा करें यूझा थार मेरी बनाएंगे।